जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel agri journey में। तो दोस्तों, जिनकी क्रिप्स ऑनलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट है, फाइनली आपकी जो ALLOTMENT LETTER है क्रिप्स ऑनलाइन की ऑफिशियल वेबसाइट पर रिलीज़ कर दिए गए हैं। आप जाके इनकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आप देख सकते हैं, है ना। और दोस्तों, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं Cut off के बारे में कि कितना फर्स्ट राउंड का जो Cut off है कितना गया है। तो दोस्तों, हम एग्जैक्ट Cut off के बारे में नहीं जानेंगे, बट हमारे कुछ मित्र हैं उनके नंबर हिसाब से आप Cut off का अनुमान लगा सकते हैं कि कितना Cut off गया है। हमारे एक मित्र हैं तो उनके लास्ट तक ही उनका सिलेक्शन हुआ है, उनको लास्ट तक ही कॉलेज प्रोवाइड हुआ है, तो उससे आपको अनुमान लग जाएगा कि Cut off कितना रहा है, जनरल कैटेगरी कितना रहा है, ओबीसी का कितना रहा है और बीटेक का कितना Cut off करा है। बीटेक के Cut off के बारे में हम जानेंगे, है ना। हमारे कुछ मित्र हैं, उन लोगों के जो नंबर है उनसे अपने को सब अनुमान जो पता लग जाएगा कि कितना Cut off रहा है इस बार का, है ना। और जैसे ही अगर Cut off की कोई भी संबंधित कोई भी लिस्ट अगर Cut off की ऑफिशियल वेबसाइट पर डाली जाती है, तो सबसे पहले मैं आप, आप लोगों को प्रोवाइड कराऊंगा कि जो ऑफिशियल वेबसाइट है Cut off की लिस्ट डा, डाली जाएगी तो उसमें आपको पता लग जाएगा कितना Cut off गया है, है ना। अभी आप अनुमानित Cut off के बारे में जान सकते हैं कि कितना Cut off गया है, है ना। तो जैसे हमारे कुछ स्टूडेंट हैं उनके बारे में जानते हैं कि कितने नंबर उनको कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, है ना। तो हमारे कुछ एक मित्र हैं हमारे, तो उनको देख सकते हैं उनके 117 नंबर थे दोस्तों। कितने? 117 उनके दोस्तों 117 नंबर थे। तो उनको आप देख सकते हैं कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है। तो उनको आप देख सकते हैं जो कॉलेज अलॉट हुआ है, आप देख सकते हैं कि उनको खुरई कॉलेज अलॉट हुआ है। आप देख सकते हैं पूरा आपको दिख रहा होगा ये उनको खुरई कॉलेज अलॉट हुआ है, जो कृषि महाविद्यालय खुरई है, फ्री सीट्स पर उनको कॉलेज अलॉट हुआ है। आप देख सकते हैं 117 नंबर होने के बावजूद भी उनको खुरई कॉलेज अलॉट हुआ है। आप ये देख सकते हैं कैटेगरी कौन सी थी, तो E W S. E W S से आपको इससे आपको अनुमान लग जाएगा कि Cut off कितना High गया इस बार का। ई डब्ल्यू एस होने के बावजूद भी इनको 117 नंबर पे आप देख सकते हैं खुरई कॉलेज अलॉट हुआ, वो भी फ्री सीट्स पे। तो आप Cut off का अनुमान लगा सकते हैं किस प्रकार से Cut off गया है, आपको इनसे ही इससे अनुमान लग जाएगा कितना Cut off गया है, है ना। हमारे एक और मित्र उनके उनके रिजल्ट है, उनके रिजल्ट के बारे में भी हम जानते हैं। तो वो दोस्तों ये एस एस सी कैटेगरी से हैं, S T S T category से है, तो आप जान सकते हैं एस टी कैटेगरी आप जान सकते हैं। तो ये दिलीप भिलाला करके हैं, हमारे मित्र ही हैं। तो इनके आप देख सकते हैं कि नंबर आप देखिए एस टी कैटेगरी से, तो आप नंबर इनको कॉलेज देखिए आप इनके नंबर थे दोस्तों, इनकी एस टी कैटेगरी में, एस टी कैटेगरी में दोस्तों इनके अच्छे खासे नंबर थे दोस्तों। एक तो एस टी कैटेगरी में नहीं रैंक अच्छी खासी थी, एस टी कैटेगरी में सेकंड रैंक लगी हुई थी। तो इनको दोस्तों आप देख सकते हैं फ्री सीट्स में आप देख सकते हैं इनको इंदौर कॉलेज अलॉट हुआ, आप देख सकते हैं पूरा दिख रहा होगा आपको एस टी कैटेगरी में आपको इनको इंदौर कॉलेज अलॉट हुआ फ्री सीट्स पे, है ना। तो अब हमारे एक और मित्र हैं, उनके भी हम नंबर जानते हैं कि उनको कितने, इनके आपको पता है इनके 124 नंबर के आसपास थे। तो इनको दोस्तों आप इससे आपको अनुमान लग गया होगा Cut off जो आपकी एस टी कैटेगरी से है वो कितना गया है। तो एस टी कैटेगरी से आपको ये Cut off का अनुमान लग गया, है ना। अब हम हमारे एक और मित्र हैं और उनके बारे में हम जानते हैं उनको कौन, बीटेक के हमारे मित्र हैं, आप देख सकते हैं ये हमारे आ, तो उनको दोस्तों उनके नंबर कुछ नब्बे के आसपास थे, नब्बे के आसपास उनके नंबर थे, बाईस में थे। तो उनको दोस्तों आप देख सकते हैं ओबीसी कैटेगरी से थे और वो उनको बीटेक कॉलेज मिला है ग्वालियर के इंजीनियरिंग कॉलेज, आप देख सकते हैं ये उनको बीटेक इंजीनियरिंग कॉलेज मिला है, आप देख सकते हैं BTech J N K B B college BTech engineering free seats पे, है ना। तो आपको इससे अनुमान लग जाएगा कि इनको आ, किस प्रकार से बीटेक का भी Cut off गया है। हमारे और भी दोस्त थे, उनने उनका भी रिजल्ट उन्होंने प्रोवाइड नहीं किया है, बट आप देख सकते हैं कि उनका जो वाइस थे वो उनके एक सौ पचपन, उनकी पचपन रैंक लगी हुई थी और एक सौ दो नंबर थे उनके, कितने, सॉरी दोस्तों एक सौ दो नहीं, उनके नंबर थे दोस्तों नाइन्टी थ्री पॉइंट, वो बीटेक से थे, ninety three point five eight करके उनके नंबर थे। तो उनको दोस्तों उनको भी कॉलेज अलॉट हो गया है नाइन्टी। तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि बीटेक का आ, कितना Cut off गया, उनके कितने ninety three point five eight करके नंबर थे, तो उनको बीटेक का उनको कॉलेज मिल गया है। तो इससे आपको अनुमान लग जाएगा Cut off का कि कितना Cut off गया। उनकी ओवरऑल रैंक पचपन थी और उनकी कैटेगरी वाइज थर्टी वन रैंक थी, आप है ना। तो उनको जो कॉलेज बीटेक का अलॉट हो गया है। तो आपसे इससे इससे आप Cut off का भी अनुमान लग जाएगा, नंबरों से आपको Cut off का अनुमान लग जाएगा। फिर आपकी जैसी ऑफिशियल वेबसाइट से Cut off रिलीज़ किया जाता है तो उसके बारे में हम बताएंगे, है ना। हमारे एक और मित्र हैं, आप देख सकते हैं, एक ये देखिए आप रविंद्र पटेल हमारे मित्र हैं, तो उनके भी दोस्तों आप देख सकते हो ओबीसी कैटेगरी से उनको Jabalpur college free seat payment seat पे अलॉट हुआ है दोस्तों, अलॉट हुआ पेमेंट सीट पे, ओबीसी कैटेगरी से थे। इनके नंबर दोस्तों के सत्ताईस के आसपास थे, आप देख सकते हैं। तो इनको दोस्तों इनके जो फ्री सीट्स पे इनको वो आपको पेमेंट सीट पे, सॉरी पेमेंट सीट पे इनको अपना ग्वालियर कॉलेज अलॉट हुआ, आप देख सकते हैं। तो ओबीसी का Cut off दोस्तों आप पेमेंट सीट पे इनको सत्ताईस नंबर में ग्वालियर मिला है, तो आप इससे अनुमान लगा सकते हैं कि ओबीसी का Cut off कितना गया होगा, है ना। Cut off तो दोस्तों इस बार हाई गया है, ओबीसी का हो या जनरल कैटेगरी का, समथिंग बराबर ही जाते हैं इनके Cut off के बारे में अगर बात की जाए तो। ईडब्ल्यूएस का भी इस बार Cut off हाई गया, बट ईडब्ल्यूएस का हाई जाना नहीं चाहिए था, ईडब्ल्यूएस का भी हाई गया है। तो हमारे एक मित्र ईडब्ल्यूएस वाले, आप उनके बारे में बताते हैं आपको। तो ये रहे वो, उनको आप देख सकते हैं ये उनको कॉलेज अलॉट हुआ है, ईडब्ल्यूएस वाले मित्र हैं हमारे। तो इनको आप देख सकते हैं उनके नंबर एक सौ तेरह पॉइंट सिक्स फोर थे। कितने दोस्तों, एक सौ तेरह पॉइंट, एक सौ तेरह पॉइंट सिक्स फोर इनके नंबर थे। तो इनको आप देख सकते हैं कौन सा कॉलेज अलॉट हुआ है, इनको हुआ है rally, rally horticulture college EWS से, आप देख सकते हैं एक सौ तेरह पॉइंट सिक्स फोर पे आप अनुमान लगा सकते हैं। अब इससे आपको पता लग गया होगा कि जो ईडब्ल्यूएस है जनरल कैटेगरी का है, Cut off कितना गया है। आप एक सौ तेरह के आसपास ही दोस्तों Cut off गया है, आप ये मान के चलिए। जब इनके नंबर एक सौ तेरह पॉइंट सिक्स फोर थे तो इनको दोस्तों आप देख सकते हैं लास्ट कॉलेज मिला है रैली। तो इससे आपको अनुमान लग जाएगा कि जनरल कैटेगरी का या जो ओबीसी का है वो Cut off कितना गया है। हमारे एक और मित्र उनके एक सौ तेरह पॉइंट, एक सौ तेरह पॉइंट एट टू नंबर थे, एट फोर नंबर। तो उनको दोस्तों आपको पता है कौन सा कॉलेज मिला है, उनको मंदसौर कॉलेज मिला है। कौन सा मंदसौर, अपना मंदसौर कॉलेज है इंदौर के पास मंदसौर। तो उनको ये हॉर्टिकल्चर कॉलेज मिला है, हॉर्टिकल्चर का सबसे अच्छा कॉलेज है मंदसौर। तो उनको एक सौ तेरह पॉइंट एट फोर पे ओबीसी कैटेगरी से थे। तो आप इससे अनुमान लग जाएगा आपको कि Cut off कितना जाने वाला ओबीसी एससी का, एसटी का। तो इससे आपको अनुमान लग जाएगा। तो आपको पता लग गया होगा कि Cut off कितना गया है। तो Cut off ये मान के चलिए जो अभी पहली राउंड आई है उसका Cut off एक सौ तेरह गया है। आप ये पक्का मान के चलिए कि फर्स्ट राउंड का Cut off कितना एक सौ तेरह गया है, किसका, ओबीसी और यूआर, मतलब आपके जनरल का, ईडब्ल्यूएस का भी इतना गया है। आप देख सकते हैं ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से थे तो इनको रहली कॉलेज अलॉट हुआ है, है ना। अब जैसे ही दोस्तों अगर फर्स्ट राउंड का Cut off की लिस्ट आती है तो हम आपको बिल्कुल उसकी जानकारी देंगे। और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, पास में बेल आइकन है उसको भी प्रेस कीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले मिले। एग्री, Agri journey आपको हर छोटी छोटी वैकेंसीज की जानकारी सबसे पहले देता है, है ना। तो सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, है ना। मिलते हैं किसी इसी प्रकार की नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।